Durga Puja की तैयारियां पूरे जोर शोर से चल रही है। शहर में थीम आधारित दर्जनों पंडाल अब आकार लेने लगे हैं। शहर का सबसे ऊंचा पंडाल सिपारा के एतवारपुर इलाके में बनाया जा रहा है। यहां तमिलनाडु के मीनाक्षी अम्मन मंदिर की प्रतिकृति में पंडाल तैयार हो रहे हैं। यह पंडाल लगभग 100 फीट ऊंचा और 90 फीट चौड़ा बनाया जा रहा है। मंदिर की प्रतिकृति को पटना में हूबहू उतारने के लिए झारखंड और पश्चिम बंगाल के पंडाल कलाकार काम कर रहे हैं। पंडाल के मुख्य कारीगर मधुपुर पश्चिम बंगाल के इमामुद्दीन और सैफुद्दीन अंसारी हैं। फिनिशिंग के लिए थर्मोकॉल के कारीगर भी काम करते नजर आ रहे हैं। कोलकाता के बप्पी बारिक की इसकी जिम्मेदारी दी गई है। पंडाल के निर्माण में 48 से अधिक कारीगर लगे हुए हैं। अभी पंडाल पूरी तरीके से तैयार नहीं हुआ है, लेकिन यहां दर्शकों की काफ़ी भीड़ जुटनी शुरू हो गई है। कुल मिलाकर पटना का यह पंडाल बेहद दर्शनीय साबित होगा। बता दें, Durga Puja को लेकर अलग-अलग जगहों पर पंडाल निर्माण का कार्य तेजी से किया जा रहा है। वहीं सिपारा के पूजा मंदिर समिति के अध्यक्ष कहते हैं, इस वर्ष पंडाल को देखते हुए बड़ी सज्जा के साथ तैयारी की जा रही है और मां की पूजा अर्चना के लिए 10 लाख से ज़्यादा लोग यहां आने वाले हैं। पिछले साल यहां 2 लाख से ज़्यादा श्रद्धालु भक्त पंडाल पहुंचे थे देखने के लिए। मां की प्रतिमा को भव्य बनाने के लिए भी लगातार कारीगर काम कर रहे हैं। पूजा पंडाल का बजट इस बार लगभग 25 लाख के अनुमानित रखा गया है। बता दें आपको, राजधानी पटना के कई जगहों पर इस समय Durga Puja की तैयारी जोरों शोरों से की जा रही है। देश भर में बात करें Durga Puja की तो आस्था का ये महापर्व लोगों को खूब भाता है और यही कारण है कि राजधानी पटना के सिपारा इतवारपुर में Durga Puja उत्सव को लेकर तैयारियां जोरों शोरों से चल रही है। लेजर लाइट शो के लिए भी यहां पर विशेष आकर्षण का प्रबंध किया जा रहा है। इसके लिए मुंबई से लेजर इंडिया की टीम पटना पहुंचने वाली है। लेजर लाइट का आयोजन भी किया जाएगा। बता दें, लेजर लाइट से भक्त और श्रद्धालुओं खुले आसमान में मां दुर्गा की आकृति का दर्शन कर पाएंगे। यानी इस बार भी राजधानी पटना में Durga Puja बेहद खास होने जा रहा है। सिपारा के एतवारपुर इलाके में आकर्षण केंद्र जो है वो मीनाक्षी मंदिर होगा और मीनाक्षी मंदिर की प्रतिकृति में मां दुर्गा की प्रतिमा स्थापित की जाएगी। पूरे जोर शोर से तैयारी की जा रही है। कुछ तस्वीरें वहां से निकलकर सामने आई है, आप देख सकते हैं किस तरीके से तैयारियां की जा रही है। और मंदिर के संचालक का कहना है कि इस बार करीब 10 लाख से अधिक भक्त आएंगे।